नमस्तार आप देख रहे हैं मारके टाइम्स टीवी मैं हूँ आपके साथ शालेरी श्रुवास सब कॉमेडिटी बजार से जुड़ी बड़ी खबरों पे नज़र डालते हैं फटफट अंदास में आज पांच मई को सोना चांदी के दाम में तेजी देखने को मिली है सराफा बजार में सोना 555 रुपे महंगा होकर 51,620 रुपे पर पहुँच गया है वाइदा बजार की बात करें तो MCX पर दुपेर में दो बजे के बाद सोना 480 रुपे की गिरावट के साथ 51,090 रुपे पर ट्रेक कर रहा है देश के सबसे बड़े प्याज उत्पादक प्रदेश महाराश्च में किसान दाम को लेकर बड़े संकट का सामना कर रही है इस साल उने लागत से कम दाम पर प्याज बेशने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है किसानों के मुताविक प्रती किलो प्याज उत्पादन की लागत 15 रुपे से अधिक हो गई है जबकि काफी किसानों को सिर्फ एक रुपे प्रती किलो के रेट पर प्याज बेशने के लिए मजबूर होना पड़ा इस साल महाराश्च में चने का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है इसके बावजूत किसानों की आमदनी में बढ़ोतरी नहीं हुई है क्योंकि उन्हें अच्छा भाव नहीं मिल रहा है चने की कीमतों में पिछले आठ दिनों में लगातार गिरावर्ट देखी गई है जिन किसानों ने उच्छ दरों की चा में सोयवीन स्टॉक कर लिया है उन्हें भारी नुकसान हो रहा है वर्तमार में खरीब सोयवीन की आवक अंतिम चरण में है सोयवीन आयात से सोयवीन की कीमतों पर असर पड़ा है भारत का गिहू उत्पादन 2022-23 में करीब 5.7% कम रहने की संभावना है अप्रेल में तापमार में बढ़ोतरी के बाद पहले के 1113.2 लाग तन उत्पादन के अनुमान की तुल्ला में अब ये 1050 लाग तन उत्पादन होने का अनुमान है वही सरकारी खरीद आदी घट कर 195 लाग तन रह गई है इसके बाब जू सरकार के निर्याद पर रोक लगाने की योजना नहीं है केंद द्वारा का पास पर आया शुल्क कम करने के बाद सूती धागे की कीमत में 40 रुपे प्रति किलोग्राम की विद्धी हुई है तिरूपरें गार्मेंट ओनर्स एस्सेशन ने मंगलवार को एक बयान में हर्ताल की घोशना भी की कपड़ा इकाईया जादता निर्यातक चिंतिद हैं सूती धागे की कीमतों में बढ़ोतरी से उनके कारोबार पे बुरा असर पड़ेगा पंजाब में गेहु खरीद की सरकारी प्रक्रिया पर विराम लगना शुरू हो गया है इसको लेकर पंजाब सरकार ने एक बड़ा फैसला किया है जिसके तहट पंजाब के खाद नागरी का पूर्ती और भोकता मामलों के विभाग ने राज्यू की 100 से 150 मंडियों को बंद करने का फैसला लिया है दिली एंसियार में बुद्वार की शाम तेज हवा चलने हल्की बारिश और ओले गिरने से मौसम सुहाना रहा इसी के साथ गर्मी से भी लोगों को बड़ी राहत भी मिलिया है अमडिये के मुताब एक गुरुवार को भी मौसम ऐसा ही रहने की संभावना है इस दोरान आसमान में हलके से बादल च्षाय रहेंगे और गरस के साथ बिजली गिरने क्या अनुमान भी जता है तो कॉमिडिटी बजाय से जुडिक बड़ी खबरों में आज बस इतना ही बड़ी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं मार्के टाइम स्रीवी के सार मुझे दीजे जाज़त नमस्कार अनुमान भी जता है